Hey everyone, welcome to ICT classes. दोस्तों, जो आपका रेलवे है उसने एक नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है, जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसका। इसमें सारी चीज़ों की बात की गई है, जो आपका कमेटी बना था सी बी टी वन को लेके, NTPC के रिजल्ट को लेके और ग्रुप डी के एग्जाम से रिलेटेड जो कमीशन बना था, उसके बाद उनका क्या क्या कंक्लूजन निकल को देखने को मिला, क्या क्या डिसीजन देखने को मिला, उसके बारे में है। तो देखो, इस नोटिस में क्या सिंपली बताया गया ना कि जो डिमांड की जा रही थी कि ट्वेंटी टाइम्स कैंडिडेट्स का जो रिजल्ट वो डिक्लेयर करने का, तो इसमें अलाउ कर दिया है कि जो आपका सी बी टी टू के लिए जो क्वालिफाइड कैंडिडेट्स होंगे वो ट्वेंटी टाइम्स होंगे, है ना, जो कि आपका सात लाख के आसपास, सेवन पॉइंट फाइव लाख के आसपास के होने वाले हैं कैंडिडेट्स को निकाला जाएगा। जो सेकंड बात में बताया गया है, जो कैंडिडेट क्वालिफाइड हुए हैं ऑलरेडी, वो ऑलरेडी इसमें क्वालिफाई रहेंगे, ऐसा नहीं कि वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, वो क्वालिफाई रहेंगे। और उसके बाद बोला गया है ईच पे लेवल पे आपका जो कैंडिडेट्स का रिजल्ट निकाला जाएगा, मतलब कि ईच पे हर एक लेवल पे अलग-अलग उनका रिजल्ट निकाला जाएगा। ट्वेंटी टाइम्स यूनिक कैंडिडेट को ही लिया जाएगा, ऐसा नहीं कि यूनिक रोल नंबर को, एक ही रोल नंबर को बार बार कर रहा है, नहीं, यूनिक कैंडिडेट्स को लिया जाएगा, ट्वेंटी टाइम्स रहेंगे और उनका ईच पे लेवल पर अलग-अलग निकलेगा, ठीक है। फिर जो आपका C B T two stage, C B T two का जो एग्जाम है, वो आरआरबी ये सोच रहा है ना कि उसको सिंगल शिफ्ट में कराया जाए ताकि ज़्यादा बर्डन ना हो जाए। ज़्यादा शिफ्ट हो जाने से क्या इशू आ जाता है, नॉर्मलाइजेशन का इशू आ जाता है, तो फिर वही विवाद होने स्टार्ट हो जाता है कि नॉर्मलाइजेशन का मेथड क्या था, ये वो लेके। तो इस बार आरआरबी डिसाइड कर रही है कि उसको एक ही शिफ्ट में हम लोग कंक्लूड कराया जाए ताकि चीज़ें बेहतरीन हो सके। और बात करें आरआरसी जो एग्ज़ाम है दो हज़ार उन्नीस, जो ग्रुप डी का एग्जामिनेशन है, उसमें बात कर दिया कि अब हाँ इसमें क्या नहीं होगा, सी बी टी टू का एग्जामिनेशन नहीं होगा। देखो, पहले बीच में नोटिफिकेशन जारी करके बताया गया था कि आरआरबी ग्रुप डी में भी सी बी टी टू होगा, जबकि पहले ऐसा नहीं था, जो ओरिजिनल नोटिफिकेशन आया था उसमें ऐसा नहीं था, तो अब इसको भी हटा दिया गया है। और आरआरबी में भी, आरआरसी में भी कोशिश किया जा रही है, आरआरबी ग्रुप डी में भी कोशिश किया जा रहा है कि जो आपका एग्जाम होगा वो मिनिमम शिफ्ट में निपट जाए, एक ही शिफ्ट में कराने कराने की कोशिश की जा रही है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट्स है तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी आपके शिफ्ट डेफिनेटली बढ़ेंगे। और ऐसे में बोला जा रहा है कि परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन होगा, नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा अगर बहुत सारा शिफ्ट होते हैं तो, लेकिन परसेंटाइल बेस किया जाएगा। ऐसा नहीं कि आपको पता होगा कि रेलवे का जो नॉर्मलाइजेशन फैक्टर है काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, तो उसको आप पर्सनलाइज परसेंटाइल बेस में कर दिया गया है। और जो मेडिकल स्टैंडर्ड की बात की जा रही थी ना, जो न्यू नोटिफिकेशन आया था आरआरबी ग्रुप डी को लेके कि जो मेडिकल स्टैंडर्ड रहेंगे, जो उनका मेजरमेंट होगा, मेडिकल स्टैंडर्ड जो भी रहेंगे, वो बोला नया उसको मेजरमेंट दिया गया था सेकंड नोटिफिकेशन के बाद, जो उसको फिर से रिवाइज़ किया गया था नोटिफिकेशन को उस समय। लेकिन अब बोल दिया कि नहीं, जो पहले वाला नोटिफिकेशन था इंडियन रेलवे मेडिकल मैनुअल के अकॉर्डिंग ही वो स्टैंडर्ड उसको देखा जाएगा आरआरबी ग्रुप डी के लिए। और बोला गया है कि जो इनकम एसेट सर्टिफिकेट रहता है कैंडिडेट्स का, ई डब्ल्यू एस का, वो किसी भी टाइम का रहेगा, वो वैलिड रहेगा, ये बताया गया है इसमें। उसके बाद बात करें कि कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में यहाँ पर बताया गया है। जो रिवाइज रिजल्ट आएगा वो कब आएगा, बाईस अप्रैल को, बाईस अप्रैल नहीं sorry, first week of April को आपका रिजल्ट आ जाएगा NTPC C B T one का। और सी बी टी टू का जो एग्ज़ाम होगा वो इसमें बताया जा रहा है मई से स्टार्ट हो जाएगा। सी बी टी टू का जो एग्जाम होगा, लेवल सिक्स का जो एग्जाम होगा वो मई 2022 में हो जाएगा। लेकिन सी बी टी टू का और जो बाकी इस पे लेवल का आपको पता होगा कि अलग अलग एग्जामिनेशन होने वाला है, तो इस एग्जामिनेशन के बाद लेवल सिक्स का एग्जामिनेशन जैसे हो जाता है उसके बाद उसका भी एग्जामिनेशन, लेकिन हाँ इसमें बताया गया कि गैप दे के करेंगे ताकि क्या होगा ना, कैंडिडेट्स को आने जाने में कोई दिक्कत ना हो। यहाँ से वहाँ मान लो आज लेवल सिक्स का है, कल लेवल सेवन का है, तो ऐसे में आपको दिक्कत हो सकती है ना, तो उसके बीच इन्होंने कहा है कि गैप दिया जाएगा ताकि कैंडिडेट्स को ट्रैवल करने में कोई दिक्कत ना हो जाए, है ना। फिर उसके बाद जो सी बी टी वन है आर आर बी ग्रुप डी का, उसका बताया जा रहा है कि जुलाई के बाद ही उसका एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाएगा। तो बेसिक सा ये न्यूज़ था टोटली जो आपका नोटिफिकेशन आया उसके अकॉर्डिंग, और चीज़ें बेहतर हो गई है। मे बी आप वेट करना है कि रिजल्ट जैसे ही रिजल्ट आता है उसके बाद प्रिपरेशन आप लोग जारी रखो, और कोई भी कहीं पे भी डाउट वगैरह होती है, कोई क्वेश्चन है, क्वेरीज है तो कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। चलो बाय बाय।